और अब बात करते हैं जिम और योगा केंद्रों में जिनकी काफी ज्यादा दिलचस्पी है, उसको लेकर बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने दिशा निर्देश जारी किए हैं और कल से ये शुरू होने जा रहे हैं। क्या कुछ दिशा निर्देश है? नीता शर्मा हमारी सहयोगी हमारे साथ जुड़ रही हैं। नीता, किस तरह की गाइडलाइंस हैं और यहाँ पर क्या जिम में अगर कोई व्यक्ति जाता है या योगा सेंटर पर जाता है तो क्या वहां पर पल्स ऑक्सीमीटर रखा होगा, क्योंकि ऑक्सीजन लेवल जो है माना जाता है बहुत महत्वपूर्ण है, 95% हर इंसान का होना चाहिए। क्या कुछ गाइडलाइंस में कहा गया है?
बहुत ही डिटेल गाइडलाइंस हैं, इन डिटेल्स को फॉलो करते करते जो है एक्सरसाइज ऐसे ही हो जाएगी बिना एक्चुअली एक्सरसाइज किए हुए। अगर हम जो गाइडलाइंस है उसकी अगर हम बात करें तो 65 साल से ऊपर के व्यक्ति जो है वो नहीं जा सकते, बीमार व्यक्ति नहीं जा सकते, प्रेग्नेंट वुमेन नहीं जा सकती, 10 साल के बच्चे जो हैं वो नहीं जा सकते। 6 फीट की दूरी रहेगी अगर आप जब एक्सरसाइज कर रहे होंगे। ज्यादातर जो जिम्स हैं छोटी छोटी लोकेलिटीज में वो इतने बड़े भी नहीं होते हैं कि आप 6 फीट का जो डिस्टेंस है वो मेंटेन कर सकें। फेस कवर रखेंगे आप, साथ में योगा केंद्र में अपना अपना मैट लेकर आएंगे। लेकिन जो एक और जो एक एडवाइजरी में लिखा हुआ है कि एक्सरसाइज करते समय अपने चेहरे और आंख को बचाने के लिए आप वाइजर का इस्तेमाल करेंगे। जो लोग एक्सरसाइज करते होंगे, चाहे योगा करते होंगे, चाहे कार्डियो करते होंगे, स्ट्रेंथ एक्सरसाइज करते होंगे, वाइजर पहन के एक्सरसाइज करना बहुत ही मुश्किल है। ये कैसे करेंगे, ये एक अपने आप में एक न्यू एक्सरसाइज जो है वो इन्वेंट हो जाएगी। साथ में जो है हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल किया जाएगा, थूकने पर पाबंदी है, लाफ्टर क्लब्स जो है वो अलाउड नहीं है क्योंकि उससे जो है वो बाहर जो आता है उस जो थोड़े जो एक स्पिट आता है उससे इन्फेक्शन फैलने का जो वो है।
ड्रॉपलेट्स जी।
साथ में जिम्स जो है वो एयर कंडीशनड होते हैं तो उसमें टेम्परेचर को लेकर भी गाइडलाइंस दी गई है कि 24 से 30 डिग्री तक आप टेम्परेचर मेंटेन करेंगे और इनफ्लो ऑफ एयर जो है उसका भी आप मेंटेन करेंगे। जय है 6 फीट की जो दूरी का जो एक उल्लेख किया गया है गाइडलाइंस में, उसके हिसाब से आप जितनी कैपेसिटी आप अलाउ कर सकते हैं उतनी कैपेसिटी आप अलाउ कर सकते हैं। वाइजर पहनना थोड़ा अटपटा जरूर है, मास्क पहनना तो लाजमी है ही शशांक, क्योंकि अगर हम देखते हैं बाहर चलते समय भी आपको ये एडवाइजेबल है। तो कंटेन्ड एरियाज में जहां पर बहुत सीमित लोग होंगे, जैसे अगर आपका जिम थोड़ा छोटा है उसमें 3 या 4 लोग अलाउड होंगे, तो दूर दूर अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो मास्क जो है आप उतार के भी कर सकते हैं। लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग, हैंड सैनिटाइजेशन और साथ में जितनी भी मैंने डूज एंड डोंट्स पढ़े हैं उनका पालन करना बहुत ही जरूरी है अगर आप योगा इंस्टीट्यूट या फिर जिम्स में जा रहे हैं एक्सरसाइज करने के लिए। शशांक?
जी नीता, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। तो कल से जिम और योगा सेंटर्स खुलने जा रहे हैं और कई तरह के एहतियात और यहाँ पर जो इसके संचालक हैं उनके लिए गाइडलाइंस बाकायदा केंद्र सरकार की तरफ से जारी की गई है। देखते हैं कि किस तरह का उसको लागू भी किया जाएगा।
TatkalNewsLive के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।